हेलो बच्चों, आपका अपने Tutor Talk चैनल में स्वागत है। आज के वीडियो में हम बात कर रहे हैं Lens Formula और Magnification के ऊपर। सबसे पहले हम समझते हैं कि ऑब्जेक्ट डिस्टेंस और इमेज डिस्टेंस क्या होता है, फोकल लेंथ क्या होती है। जब ऑब्जेक्ट को किसी लेंस के सामने रखा जाता है तो उसकी दूरी लेंस से या फिर ऑप्टिकल सेंटर से उसकी जो डिस्टेंस होता है उसे हम ऑब्जेक्ट डिस्टेंस कहते हैं। और डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट को यू से प्रदर्शित किया जाता है। और उसके बाद जहाँ पर भी इमेज बनेगी उस इमेज के डिस्टेंस को वी से लिखा जाता है। कहने का मतलब डिस्टेंस ऑफ इमेज को हम वी से लिखते हैं। और ऑप्टिकल सेंटर और प्रिंसिपल फोकस के बीच की दूरी को हम फोकल लेंथ कहते हैं। और फोकल लेंथ को स्मॉल लेटर एफ के साथ लिखा जाता है। Minus one upon U equal one upon F यानी कि फोकल लेंथ, जिसमें वी का मतलब होता है इमेज डिस्टेंस, यू का मतलब ऑब्जेक्ट डिस्टेंस और एफ का मतलब फोकल लेंथ। नेक्स्ट हम Magnification की बात करते हैं। Magnification जो होता है वह हमें बताता है ratio of the height of the image to the height of object. तो इसके डिफाइन भी आप कुछ इस तरह से लिख सकते हैं, the linear magnification is the ratio of the height of the image to the height of object. इसलिए इसका फॉर्मूला भी क्या बनता है, तो यह Magnification का फॉर्मूला है height of image upon height of object, जिसमें हम इसे शॉर्ट में कुछ इस तरह से भी लिख सकते हैं। एम Magnification को स्मॉल लेटर एम से डिनोट कर सकते हैं और हाइट ऑफ इमेज को हम एच डैश और हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट को एच से लिख सकते हैं। तो ये फॉर्मूला एक तरह से हमें ये बताता है कि जो इमेज है वह ऑब्जेक्ट के मुकाबले कितनी ज़्यादा बड़ी बनी है या कितनी छोटी बनी है, उसकी रेशियो को बताता है। इसका फॉर्मूला कुछ इस तरह से भी लिखा जा सकता है, m equal V upon U, जिसमें वी का मतलब है इमेज डिस्टेंस और यू का मतलब है ऑब्जेक्ट डिस्टेंस। अगर Magnification की वैल्यू इक्वल वन आती है, इसका मतलब जो इमेज है वह सेम साइज है एज ऑब्जेक्ट का जो साइज है। अगर m की वैल्यू बड़ी आती है वन से, यानी कि जैसे 1.5 या 2 या 3 कुछ ऐसी वैल्यू आती है, इसका मतलब है कि इमेज की जो हाइट है वह ऑब्जेक्ट की हाइट से बड़ी है। और अगर ये वैल्यू वन से छोटी आती है, वन से छोटी जैसे 0.5 आ गई या माइनस टू आ गई, तो इसका मतलब है जो हाइट ऑफ इमेज है ये छोटी होगी ऑब्जेक्ट से। क्लियर? अगर एम की वैल्यू बड़ी तो इमेज बड़ी बनी है, अगर एम की वैल्यू छोटी है तो इमेज का जो साइज होगा वह ऑब्जेक्ट से कम होगा।
और Magnification निकालने के बाद न्यूमेरिकल में इमेज की नेचर के बारे में बताना होता है। तो हम Magnification की वैल्यू देखकर ही बता सकते हैं कि उसकी नेचर के बारे में। अगर तो Magnification की वैल्यू, अगर Magnification की वैल्यू पॉजिटिव आती है तो इमेज के बारे में क्या लिखना होता है कि कौन सी इमेज है, virtual and erect. Virtual and erect, erect मतलब सीधी। और अगर Magnification की वैल्यू नेगेटिव आती है तो हम लिखेंगे उसके बारे में कि जो इमेज के नेचर के बारे में वो क्या है, रियल एंड इन्वर्टेड है, रियल एंड इन्वर्टेड। इस एग्जाम्पल के तौर पर मान लेते हैं कि मान लीजिए कि Magnification की वैल्यू आई है 2.5 और आपने इसकी नेचर के बारे में बताना, तो कैसे बताएंगे? पहली बात, ये 1 से बड़ी आई है वैल्यू 2.5 जो 1 से बड़ी है तो हम लिखेंगे जो इमेज है वह इनलार्ज्ड बनी है, बड़ी बनी है, लार्जर देन ऑब्जेक्ट है। और सेकंड, ये इसकी वैल्यू पॉजिटिव है तो आप लिखोगे वर्चुअल एंड इरेक्ट। इसी तरह से अगर Magnification की वैल्यू नेगेटिव आती है, अगर Magnification की वैल्यू नेगेटिव आई है तो आप लिख सकते हैं कि जो इमेज होगी नेगेटिव के लिए क्या होता है, रियल एंड इन्वर्टेड होगी। लेकिन इसमें नेगेटिव साइन को देखकर हम इसकी वैल्यू को लेस देन 1 नहीं मानेंगे, क्योंकि नेगेटिव साइन का मतलब केवल रियल एंड इन्वर्टेड है। इसमें 2 को देखा जाएगा बिना साइन के, और 2 की वैल्यू 1 से बड़ी है तो इसलिए हम लिखेंगे जो इमेज होगी वह इनलार्ज्ड होगी। तो ये था टॉपिक Lens Formula और Magnification के ऊपर। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.